नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel RPK electrician पर। आज मैं 24 स्लाट का जो हमारे हाथ में farrata Fan दिख रहा है, उसकी वाइंडिंग करना बताऊंगा। तो ये 24 स्लाट का farrata Fan है, ये किसी कारणवश यदि जल जाता है तो इसको कैसे नया वाइंडिंग करते हैं, नया वायर कैसे डालते हैं, तो इसी के बारे में बताऊंगा। जो हमारे हाथ में ये दिख रहा है, ये कुछ तरह इस तरह से मोटर है, इसका छोटा सा मोटर है, इसी को हम अभी वाइंडिंग करने वाले हैं। तो चलिए हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहें। यदि हमारे वीडियो में आप नए हैं तो हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। ये देखिए, इसमें फिट रहता है, इस टाइप का इसका बॉडी है। इस टाइप के जो पंखे देखते हैं उसी का ये मोटर है, जल गया है, उसी की वाइंडिंग करने वाला हूँ। यदि ये वीडियो आप अच्छे से देख लेंगे तो वाइंडिंग करना बहुत ही सरल है। ये देखिए, इसी में फिट रहता है, इस टाइप का मोटर है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। हमने 33 नंबर वायर ले लिया है, ये 33 नंबर एल्युमिनियम वायर है। और हमारे पास एक देखिए हाथ से बना हुआ फर्मा है, वाइंडिंग मशीन का यूज हम नहीं कर रहे हैं अभी। ये हाथ से बना हुआ फर्मा है, इसी पर हम लपेटेंगे। इसको सेट कर लिए हैं, 29 इंच की कॉयल बनेगी जो इसमें वो है, देखिए जिस पे हमको लपेटना है उसकी साइज 29 इंच कर लिए हैं। ये रनिंग की माला हम बनाने जा रहे हैं, ये रनिंग वाला है, रनिंग की माला बन रही है और रनिंग के बाद स्टार्टिंग की माला बनाएंगे, कॉयल बनाएंगे। देखिए एक हाथ से हमने एक छोर को पकड़ लिया और दूसरी हाथ से लपेटना चालू कर दिए हैं। इसमें 270 चक्कर लपेटेंगे, 270 टर्न लपेटेंगे। अब हम <clears throat> इसको पहली कॉयल जो है इसकी बन चुकी है। ये देखिए, इसको चार जगह से बांध लेंगे ताकि हमारी कॉयल की जो माला है वो बिखरे ना, इधर उधर कॉयल ना हो जाए, इसलिए हम सेफ्टी के लिए इसको बांध लेते हैं। आप तार से भी बांध सकते हैं या धागा से बांध सकते हैं। और वाइंडिंग करने के बाद इसको निकाल देंगे, केवल अभी सेफ्टी के लिए इसको बांधे हैं। देखिए चार जगह से हम बांध लिए हैं, 1 2 3 4, चार जगह से हमने बांध लिए हैं बिखरने के लिए, बिखरे ना, सेफ्टी के लिए है। इसमें हमने 270 चक्कर लगाए हैं, 33 नंबर वायर है, 33 नंबर तार से हमने 270 चक्कर लगाए हैं, जिसकी लंबाई 29 इंच है। इसी पर हम दूसरी कॉयल भी बना लेंगे इस तरह से, उसमें भी उतने चक्कर लगाएंगे और उसको भी उसी तरह से बांध लेंगे जैसे फर्स्ट वाले को बांधे थे, पहली वाली कॉयल को। ये दोनों कॉयल हमारी रनिंग की है। रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग दो होती है। ये रनिंग की कॉयल अभी बन रही है, इसकी <clears throat> बांधने की जो पीछे इसको अब खोल लेते हैं।
खोल लेंगे आराम से। ये देखिए यहाँ से हम तोड़ देंगे इसको, दो कॉयल बनाने के बाद ये वायर को हम तोड़ देंगे यहाँ से। ये देखिए तोड़ दिए। अब हम फर्मा को खोल लेते हैं। इधर से खोलेंगे तो साइज डिस्टर्ब हो जाएगी, इधर से खोल करके उसी में पुनः से डाल देंगे, ताकि ढीला करना है, खोलना नहीं है, ढीला कर देंगे और निकल जाएगी कॉयल हमारी। ये निकल चुकी है कॉयल। ये देखिए कॉयल हमारी निकल चुकी है। अब इसको अच्छे से इसका आकार देते हैं, थोड़ा खींच देंगे, टाइट हो जाएगी इस तरह से। टाइट करने के बाद अब स्टेटर हम लेंगे, स्टेटर हम लेंगे। ये देखिए स्टेटर हमने ले लिया है, जिसमें हमको बाइंडिंग करना है। देखिए जिस साइड में कनेक्शन रहेगा उस साइड में हमको इसके छोर जो हैं, इंड पॉइंट जो हैं कॉयल के, उस साइड में हम निकालेंगे। थोड़ा सा इसका आकार हम दे देते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, बहुत ही आसान है पंखे को बांधना। यदि आप वीडियो को देख लेते हैं अच्छे से तो आप बाइंडिंग कर सकते हैं आराम से, चाहे मिस्त्री हो चाहे ना हो। ये सीखने के लिए वीडियो है। देखिए आपको इस हाथ से इस तरह से पकड़ना है, ऐसे आराम से पकड़ना है और इस साइड से खींच देना है, खींच करके ये देखिए इस साइड से खींच करके वो छोर हमारे हाथ की तरफ रहेगा, जो उसका निकला हुआ वो शुरू वाला पॉइंट है वो हम अपने हाथ की तरफ रख लें, बाहर की तरफ निकाल देंगे उसको। देखिए अब हम इसको किसी भी स्लाट में, पहली बार किसी भी स्लाट में डाल देंगे। जो कटे कटे खाने हैं उसको ही स्लाट कहते हैं, आपको कंफ्यूज होने की वो नहीं है। जो कटे कटे खाने हैं जिसमें हमको डालना है, अभी हम किसी में डाल देते हैं। एक किसी भी स्लाट में पहली वाली कॉयल डाल देंगे। कहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसके लिए, पहली कॉयल के लिए कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट वाला जो डाल देंगे, ये देखिए इस तरह से हमने स्लाट में डाल दिए हैं और पेपर ऊपर से लगा देंगे, पेपर लगा देंगे। अब हम यहाँ से गिनना स्टार्ट करेंगे। आठ जहाँ होगा आप आगे साइड में जाना है, आठ आठवें नंबर में डालना है। जहाँ आठ पूरा होगा आठ में एक एक यहाँ चालू करेंगे जहाँ हमने कॉयल डाल दिया है, और आठ में डालेंगे। इधर जो बचा है उसका दूसरा पॉइंट आठ में डालेंगे, आठ नंबर में। ये देखिए यहाँ से बीच में छः स्लॉट खाली छूटने चाहिए स्टार्टिंग बाइंडिंग के लिए। इसमें भी हम डाल दिए हैं, अभी आपको गिनाएंगे। इसमें भी इसी तरह से पेपर लगा लेंगे जैसे इसमें लगाए हैं। देखिए छः छूट रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः।
ये देखिए, इधर से पेपर लगा लिए, अब गिना देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ में हो गया, आठ में डाल दिए हैं। इसकी पिच रहेगी एक से आठ, एक से दस और एक से बारह। हमने एक से आठ में रनिंग कॉयल डाल दिए हैं। अब उसके अगल बगल आगे साइड में एक से दस, ठीक है। अब इसको यहाँ से अच्छे से इसको खींच लेंगे जितना खिंचाएगा ज़रूरत के हिसाब से। अब इसको इस सांस से पकड़ेंगे और इसे फोल्ड करेंगे, इस सांस से पकड़ करके ऐसे फोल्ड करेंगे, ये ऐसे, ठीक है। फोल्ड करने के बाद पुनः से जैसे उसमें डाले तो उसके अगल बगल एक से दस में जाएगा ये, जहाँ से आप चालू करें उसके अगल बगल एक से दस, देखिए इसको भी अगल बगल डाल लेते हैं। उसके बीच में नहीं आना चाहिए, बीच में छः स्लॉट छूटने चाहिए, उसके अगल बगल आगे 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 से ये देखिए उसके पीछे हम डाल दिए हैं। एक से दस वाली ये कॉयल है हमारी। ये देखिए इसमें भी हम सेपरेटर पेपर लगा देते हैं। ये देखिए इसमें भी लगा दिए। अब उधर जाएंगे, इसकी पिच एक से दस मानी जाएगी। यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें, ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। हमारे चैनल पर इसी तरह से वीडियो अपलोड होती रहेंगी सिखाने वाली। ये देखिए उस साइड में, उस साइड में हम उसके बगल में डालेंगे, साइड में, बाहर साइड में, इधर हमने डाल लिए और उस साइड में अब डालेंगे। इधर भी हम डाल दिए हैं। ये देखिए इधर भी हमारी कॉयल बैठ रही है, बैठ जाएगी। ए एक से दस है, इसकी पिच एक से दस है। आपको सावधानी से डालना है, कोई वायर न छिले न टूटे। इसमें भी सेपरेटर पेपर लगा लिए, ये देखिए पेपर लगा दिए हम। अब ए उसके बगल में एक से बारह आएगी। ये देखिए एक से दस ये हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक से आठ और एक से दस बैठ गई है। अब एक से बारह इसी में बैठाएंगे। देखते रहिए दोस्तों, आसानी से यदि एक कॉयल आप समझ जाते हैं, एक कॉयल अब आप यदि समझ गए उसी तरह से पूरी कॉयल आप डाल सकते हैं। ये चौबीस स्लॉट छोटा वाला जो बुलेट farrata होता है उसी का वाइंडिंग डाटा है। ये दूसरे में ये डाटा काम नहीं करेगा, हर पंखे का डाटा अलग-अलग होता है।
अब हमारी एक से बारह में कॉयल डाली जाएगी। इस तरह से फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड करने के बाद उसको उस पार खींच लेना है। अब एक से बारह में हमको डालना है। एक से बारह, एक से बारह में ये देखिए हमने इसको खींच लिए हैं और उसके अगल बगल जैसे उसको डाले थे आठ के बगल में, उसी तरह से दस के साइड में इसको डाल देंगे। ए वाली कॉयल डाल देंगे दस के बगल में। ये देखिए इधर से ये भी डला गई है। एक कॉयल यदि आप अच्छे से समझ लेंगे तो सभी कॉयल आसानी से डाल देंगे। इसमें बहुत सीखने की और लड़ने पढ़ने की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ये देखिए जो पहले से बांधे थे उसको छोड़ लिए। अब दूसरी साइड में इसको डाल लेते हैं। देखिए डला गया है। हमारी बारह में भी इंस्टॉल कर लिए हैं कॉयल को। ये देखिए सेपरेटर पेपर हम लगा दिए हैं। बहुत आसान है दोस्तों, आप अच्छे से देख लीजिए, बाकी कहीं हेल्परी करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सीख जाएंगे। ये देखिए एक कॉयल हमारी पूरी तरह से डला गई है। इसी तरह से दूसरी कॉयल भी डलाएगी। थोड़ा सा ध्यान दे देंगे, इसका थोड़ा आकार दे देते हैं अच्छे से। अभी <clears throat> इस तरह से खींच लेंगे जितना इधर खींचना होगा। अब देखिए एक से आठ डला गई है, एक से दस और एक से बारह, ठीक है। एक से बारह सबसे लास्ट वाली हो गई। इस तरह से गिनना चालू करेंगे तो लास्ट वाली एक से बारह में आएगी और बीच वाली एक से दस में आएगी। यानी जहाँ से स्टार्ट करेंगे उसको एक बोलेंगे और जहाँ इंड होगा जिसमें डाली गई है उसको आठ, दस या बारह जिसमें डाली गई है वो होगा। इसका आकार थोड़ा सीधा कर लेते हैं अच्छे से ताकि देखने में अच्छा लगे। अब इसमें दूसरी कॉयल डालेंगे। दूसरी कॉयल इस तरह से डालेंगे इसको कि इसका जो कनेक्शन वाला पॉइंट है एक से तीन में चला जाए। अब दिखा देते हैं आपको, थोड़ा सा समझ लीजिए। ये जो हमारा इंड पॉइंट है पहले वाला जो हमने उसमें छोड़ा था, ठीक है। अब इसको इस हिसाब से डालेंगे कि ए वाला जो हमारा छोर उसमें लगा हुआ है वो लास्ट में जाए, इसके आउट में जाए। अब इसको ऐसे पकड़ लेंगे इस हाथ से और ये डायग्राम पर हम आपको समझा देंगे थोड़ा इसका कनेक्शन। ये देखिए डायग्राम, एक से तीन में इसका कनेक्शन होगा, एक से तीन में इसका जुड़ाव होगा, ठीक है। एक से तीन में एक दो तीन, ये देख रहे हैं। इसी तरह से इसका ए हुआ है, इसका भी कनेक्शन हुआ है। माला हमने तोड़ा नहीं है, यदि माला तोड़े होते तो जोड़ना पड़ता, अलग अलग बनाए होते तो। अब यहाँ हम इसको डाल लेते हैं। देखिए दो इधर छोड़ना है, दो छोड़ेंगे ताकि यहाँ से चालू करेंगे, ताकि हमारी जो दस वाली और बारह वाली कॉयल है तो उसके अगल बगल आ जाए।
इसको डाल लेते हैं। डालने के बाद ये देखिए, एक से आठ में हम डाल रहे हैं। एक से आठ में एक इधर डालेंगे, आठ उधर डालेंगे, उसके अगल बगल जैसे इसको डाले हैं उसके बगल में दस और उसके बगल में बारह, तो दो छूटा रहेगा तभी हमारी कॉयल आएगी। तो हमको एक से आठ में डालना है, दो इधर और दो उस साइड में छूटना चाहिए, जिसमें कि हमारी दस की कॉयल एक से दस वाली और एक से बारह वाली कॉयल। देखिए जहाँ हम डाल रहे हैं उसके बगल में दो जो स्लॉट छूटे हुए हैं उसमें हमारा दस और बारह वाली कॉयल आएगी। इधर से भी हमको दो छोड़ देना है, दो छोड़ करके तीसरे वाले में डालना है ताकि डिस्टर्ब ना हो, दस वाली कॉयल और बारह वाली कॉयल आ जाए। देखिए इसमें भी हम लगा लेंगे। बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत सिंपल है। इसी तरह से स्टार्टिंग वाली भी कॉयल डलाएगी, वो भी बहुत सिंपल है। ये देखिए हमने डाल लिए हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हो गया। अब दो ये जो छूट रहे हैं वो एक दस के लिए है और एक बारह के लिए है। इसी तरह से इधर भी दो दो छूट रहे हैं, वो भी एक दस के लिए है, एक बारह के लिए है। देख रहे हैं इधर भी दो छूटा है और इधर भी दो छूटा है, ताकि हमारी अगल बगल जो कॉयल बैठ रही हैं दस वाली और बारह वाली इसी में बैठ जाएं। अब जैसे उसको फोल्ड किए थे इसी तरह से इसको हम फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए ऐसे पकड़ेंगे उस हाथ से, इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे। देखिए इसको फोल्ड करके पुनः से उसके अगल बगल डाल देंगे, अगल बगल इसको डाल देंगे। फोल्ड करने के बाद एक से दस में कॉयल जा रही है। ध्यान से देखते रहिए दोस्तों। देखिए उसके बगल में जो छूटा था वो भी कवर हो जाएगा। अभी अच्छे से सेपरेटर पेपर लगाना है ताकि कोई वायर टूटे ना। बहुत सिंपल है दोस्तों, अच्छे से आप यदि देख लिए, एक हमारा वीडियो और आएगा, थ्योरी वाला वीडियो आएगा, जिसको हम कागज़ पे पेन, पेन की सहायता से या बोर्ड में बताएंगे, उसको समझ लेंगे, इसको देख लेंगे। दो वीडियो देखने के बाद आप गारंटी है कि आप पंखा आसानी से बांध लेंगे यदि ये सामान रहेगा आपके पास तो। ये देखिए इसमें पेपर लगा लिए। अब यहाँ एक से दस में हो गया, एक से आठ में हो गया, अब एक एक और बचा है, एक इस साइड में बचा है और एक उस साइड में बचा है, जिसमें हमारी एक से बारह वाली कॉयल डला डाली जाएगी। इसको थोड़ा सा आकार अच्छे से दे लीजिए। अब यहाँ से उसी तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए एक इधर बचा है और एक उधर बचा है।
इसमें बारह वाली कॉयल जाएगी। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है, आराम से ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसको ऐसे डाल देना है, इसको ऐसे। ये देखिए हमारी वाइंड उसमें डाल दी और पूरी तरह से दोनों कॉयल हमारी चली गई हैं। अब ये दोनों कॉयल जो हैं हमारी रनिंग की कॉयल है, इसके दो छोर निकले हुए हैं, दो छोर ये देख रहे हैं, ये दो छोर हैं और इसका एक छोरे है और ये तो लगा हुआ है, ये इधर से निकला है और इसके इस पॉइंट में चला गया है, एक से तीन। ये देखिए देख रहे हैं इस, इस पॉइंट से निकला हुआ है, ये देखिए यहाँ से निकला हुआ। इस तरह से आपको वाइंडिंग करना है, कॉयल डालना है कि ए वाला छोर हमारा इधर आ जाना चाहिए, इधर, ठीक है। और ये यहाँ से एक छोड़ दिए हैं, दूसरा छोर इस साइड में निकलना चाहिए, यहाँ इधर से थोड़ा सा आप देख लीजिए। अब इसी में हमको कॉयल डालना है। यहाँ से देखिए तीन इधर से कवर हो गया, तीन इधर से कवर हो गया, छः हो गया। अब इधर जो कॉयल हमारी स्टार्टिंग वाली पड़ेगी, कॉयल स्टार्टिंग वाली जो पड़ेगी तो एक से आठ में पड़ेगी। तो ये देखिए तीन इस कॉयल का हो गया और तीन इस कॉयल का हो गया, छः हो गए। अब जो कॉयल स्टार्टिंग की पड़ेगी तो आठ में ऑलरेडी पहुंच जाएगी। तीन इधर हो गया और तीन इधर हो गया, छः हो गया। छः हमारा इसमें रनिंग वाली कॉयल डाली गई है। अब जब हम स्टार्टिंग वाली कॉयल डालेंगे तो ऑलरेडी एक से आठ में पहुंच जाएगी, जो जगह खाली है उसको भी हम बना लिए हैं। देखिए इस तरह से अब हमको डालना है। ध्यान से देखिए यहाँ भी एक से आठ में कैसे जा रही है। ये देखिए तीन इसके आठ दस बारह और तीन इसके आठ दस बारह, छः हो गए। अब ये जो कॉयल हम डालेंगे तो इसको बीच में हो कर देंगे। ये देखिए उसके अगल बगल जो स्लॉट खाली है अगल बगल डालेंगे, एक से आठ हो जाएगा। पूरा स्लॉट हमको कवर करने हैं। देखिए एक इधर डाल दिए हैं, कनेक्शन उसी साइड में निकालना है जिधर उसको निकाले हैं। इधर देखिए आठ तक पहुंचा देंगे, आठ में हम डालेंगे, उधर डाल दिए इसके बगल में, और आठवां नंबर जो लास्ट होगा इसका जहाँ खाली होगा, ये इसमें भी आठ डाल दिए। ये देखिए आठ हो गया। अब उसी तरह से फोल्ड करना है जैसे पहले फोल्ड किए थे, इस तरह से फोल्ड करके उसके अगल बगल इस तरह से फोल्ड करिए और उसके अगल बगल डाल दीजिए। जहाँ भी एक से आठ डाले हैं उसके अगल बगल एक से दस हो जाएगा। ये स्टार्टिंग की कॉयल पड़ रही है, याद रहे रनिंग कॉयल दो ही है, ये स्टार्टिंग की कॉयल पड़ रही है। ये देखिए इसमें हम डाल दिए एक से दस, हमारी रनिंग वाली कॉयल जो है उसको बीच में हो जाएगी। तीन इसके तीन इसके छः हो गए। और जब स्टार्टिंग कॉयल डालेंगे तो ऑलरेडी आठ में जाएगी और दस में जाएगी, उसके अगल बगल डिस्टर्ब नहीं करना है आपको, उसको बीच में कर देना है छः वाले को।
बंद।
इधर से देखिए ये भी डला के इसको फोल्ड उसी तरह से करना है जैसे सभी कॉयलों को फोल्ड किए हैं।
तो फिर नहीं है थोड़ा तो फिर हम कैसे करें?
ये एक से बारह में चली जाएगी, स्टार्टिंग कॉयल एक से बारह में।
भाई तुरंत बनाओ कौन।
ऐसे हम डाल दिए हैं। देखिए उसी तरह से डालना है। एक कॉयल और बची है, ये भी कॉयल डला गई है। एक से आठ, एक से दस, एक से बारह और अब एक कॉयल और बची है। जितने जगह खाली हैं इधर से स्टार्ट करेंगे, कनेक्शन उसी जैसे रहेगा जैसे हमने उसमें बताया है कि एक से तीन कनेक्शन होगा। इस तरह से ये देखिए अब डालना स्टार्ट कर दे रहे हैं। एक से आठ में इसमें पहली कॉयल डाल दिए हैं। ये देखिए इधर इस साइड में, अब दूसरी साइड में डाल लीजिए। रनिंग वाले जो कॉयल है छः कवर की हुई है पहले से, और एक से आठ में अभी जाएगी ये, फिर एक से दस में, एक से बारह में। ये देखिए फटाफट से हमने डाल दिया है। आपको समझने की बात यह है कि चार हमारे छोर निकल गए, एक रनिंग, सॉरी दो रनिंग कॉयल के और दो स्टार्टिंग कॉयल के। इस तरह से आप कर सकते हैं कनेक्शन। हम अगली वीडियो में आपको बता देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर।